हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सबका स्वागत है अपने YouTube channel me and my YouTube classes. हाँ बिल्कुल, आज स्वामी जो विवेकानंद है उनका जो जन्म दिवस है, उनको हम आज उनके जन्म दिवस के उपलक्ष्य में ही हम राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाते हैं, राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाते हैं। और आपको पता होगा ये एक युवाओं के लिए स्फूर्ति और ऊर्जा का एक स्रोत के रूप में जाने जाते हैं। और आज ही के दिन युवा दिवस मनाने का औचित्य ये है कि जो युवा है इनसे प्रेरणा ले और इनकी जो कार्य है, उनकी जो ऊर्जा है, जिस तरह से इन्होंने कार्य किया था उनको महसूस करें और अपने कार्यों में, अपने डेली रूटीन में इन इनको शामिल करें ताकि आने वाले समय में जो युवा है बेहतर तरीके से काम करें। और बताना चाहूँगा कि राष्ट्रीय युवा दिवस की शुरुआत, और सबसे पहले मैं आपको यही बताना चाहता हूँ कि युवा दिवस की शुरुआत है वह उन्नीस सौ चौरासी के दिन से हुई थी, यानी 12 जनवरी उन्नीस सौ चौरासी से युवा दिवस के रूप में मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा ये डिसाइड किया गया था और बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है उन सभी युवाओं के लिए जो महात्मा अपने स्वामी विवेकानंद से प्रेरणा लेते हैं। तो मैं उनके दो चार कथन है या कैसे प्रेरणा स्रोत के रूप में दो तीन वाक्य जो आपके सामने कहना चाहूँगा और बहुत ही ओजस्वीपूर्ण जिनका जो जीवन रहा है, आप मैं इनके जीवन के बारे में नहीं बताऊंगा, सिर्फ ये बताना चाह रहा हूँ कि इनकी इस ओजस्विता के और इनके कार्यों के परिणाम स्वरूप ही आज हम इनके जन्म दिवस को राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाते हैं। तो इनके बारे में कुछ दो लाइन है या उनके जो कथन है जो आपके सामने मैं प्रेजेंट करना चाह रहा हूँ, आप इसको ध्यान से सुनेंगे। स्वामी विवेकानंद ने कहा था, सबसे फेमस लाइन जो आप सभी को पता है बिल्कुल, कि उठो जागो और तब तक मत रुको जब तक कि लक्ष्य की प्राप्ति न हो जाए। जब तक लक्ष्य की प्राप्ति नहीं हो जाए तब तक रुकना नहीं है। ये युवाओं से कहा गया है कि उठिए और जागिए और तब तक मत रुकिए जब आप जिस लक्ष्य को लेकर खड़े हुए हैं और इस मैदान में उतरे हैं तो रुकना नहीं है, थकना नहीं है, तभी आप उस लक्ष्य तक पहुंच सकते हैं। तो काफ़ी महत्वपूर्ण ये एक ओजस्वीपूर्ण है। जब आ, अपने युवाओं के बीच ये बात आती है तो ऊर्जा भर जाती है इनके इन विचारों से। दूसरा, उन्होंने एक शब्द बहुत ही इंपॉर्टेंट बात कही थी कि खुद को कमज़ोर समझना सबसे बड़ा पाप है। कहते हैं ना, खुद को कमज़ोर समझना सबसे बड़ा पाप है, क्योंकि अगर खुद को कमज़ोर समझ लिया तो आप दुनिया से क्या मुकाबला करेंगे। और ये खुद को कमज़ोर समझना अपने आप में एक आप पाप की तरह महसूस करोगे तभी आप इससे निकल सकते हो। तो खुद को कभी कमज़ोर मत समझिए, कैसी ही परिस्थिति क्यों ना हो जाए, वह ज़रूर आगे समय में परिस्थितियां बदल जाती हैं। तो अपने आप को कभी भी कम मत आंकिए, विश्वास मत खोइए, क्योंकि आप अपने ऊपर विश्वास और धैर्य रखेंगे ना तभी कुछ अच्छी बड़ा हो सकता है। तो कमज़ोर मत समझिए, और ये एक पाप के समान है। खुद स्वामी विवेकानंद ने ये अपने शब्दों में कहा है। दूसरी बात मैं कहना चाहूँगा कि तुम्हें कोई पढ़ा नहीं सकता, कोई आध्यात्मिक बना नहीं सकता, तुमको सब कुछ खुद अंदर से सीखना है, आत्मा से अच्छा कोई शिक्षक नहीं होता। बिल्कुल कहते हैं ना सेल्फ मोटिवेट, तो अपने अंदर से अगर मोटिवेशन आपको मिल रहा है ना तो दुनिया की कोई चीज़ आपको ना तो रोक सकती है ना टोक सकती है, क्योंकि ये जो मोटिवेशन है बाहर से आपको दिया जा सकता है, लेकिन आपके अंदर से ये अपनी ज्योति एक जगनी चाहिए, आपके अंदर से ये साहस, ये एक सेल्फ कॉन्फिडेंस आना चाहिए कि मैं ये चीज़ें कर सकता हूँ। तो मोटिवेशन है ना वो खुद के अंदर से आना चाहिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। <coughs> नेक्स्ट कहूँगा कि सत्य को हजारों तरीके से बताया जा सकता है, फिर भी हर एक सत्य ही होगा। सत्य हमेशा सत्य रहता है और सत्य को बताने के हजारों तरीके हो सकते हैं, लेकिन सत्य हमेशा सत्य ही रहता है। तो सत्य से कभी मत हटिए। सत्यता कहते हैं ना, झूठ के पैर पसर सकते हैं लेकिन अंततः सत्य ही विजय होता है। नेक्स्ट अपने आ, स्वामी जी की बात को मैं दोहराऊं तो ब्रह्मांड की सारी शक्तियां पहले से ही हमारी हैं, वो हम में ही हैं जो अपनी आंखों पर हाथ रख लेते हैं और फिर रोते हैं, रोते हैं कि कितना अंधकार है। तो पूरा ब्रह्मांड जब अपने पास है, पूरी शक्ति अपने पास होती है, फिर भी अंधकार क्यों लगता है? क्योंकि हम खुद अपनी आंखों पे पट्टियां बांधे हुए हैं। बहुत ही मीनिंगफुल इंपॉर्टेंट लाइन है। और एक बात जब आती है कि जीवन की परिस्थितियों में जब आए तब अपने स्वामी विवेकानंद के इस वाक्य को याद रखें कि दिल और दिमाग के टकराव जब हो, दिल और दिमाग का जब टकराव हो तो हमेशा दिल की सुना करो। ये कहते हैं स्वामी विवेकानंद। स्वामी विवेकानंद कहते हैं दिल और दि, दिमाग की टकराहट के अंतर्गत आप सुने और हमेशा किसकी सुने? दिल की सुने। बिल्कुल सही बात कही है। नेक्स्ट बात कहना चाहूँगा ऐसे ही कि इनकी महत्वपूर्ण लाइन की शक्ति जीवन है, निर्बलता मृत्यु है, विस्तार जीवन है, संकुचन मृत्यु है, प्रेम जीवन है और द्वेष मृत्यु है। तो यहाँ पे वही चीज़ें आपको सुखद दे सकती है जो आपको सुखद अनुभव करती है, यानी प्रेम। तो प्रेम और जीवन का विस्तार, साथ ही साथ का धार्मिक जीवन, ये बहुत ही अच्छे शब्द बताए हैं और ये एक जीवन को सारांश बना देते हैं, महत्वपूर्ण बना देते हैं। तो किसी दिन नेक्स्ट एक मौत कहते हैं ना कि मैं इस वीडियो को एंड में एक ये एक बहुत ही अच्छी लाइन कहना चाहता हूँ कि किसी दिन जब आपके सामने कोई समस्या आ जाए, आप सुनिश्चित हो जाइए कि आप गलत रास्ते पर हैं। ये बिल्कुल सही और काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है जो इनसे मैंने ये ग्रहण की है कि जब भी आपको कहीं रास्ते पे, कहीं पे, किसी भी लाइफ में, किसी भी जगह आप जा रहे हो और आपके सामने आ, कभी मुसीबतें आ जाए, मुसीबत का मैंने कहने का मतलब है कि कभी समस्या आ जाए, तो समस्या तभी आती है जब आपने कोई गलत काम किया है या कोई गलत रास्ते पर है। तो जब आपके सामने तभी समस्या आती है जब गलत गलत रास्ते पर है। अगर आपका उद्देश्य अच्छा है तो इसके लिए ईमानदारी होनी चाहिए।
पूरी निष्ठा होनी चाहिए, तभी सफल हो सकते हैं। तो आज के दिन 12 जनवरी 1922 बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि आज के दिन हम राष्ट्रीय युवा दिवस और बिल्कुल जन्मदिन स्वामी विवेकानंद के उपलक्ष्य में हम ये बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है आपके सामने ला रहे हैं। और इस वीडियो से आप कितना सीखते हैं और क्या इससे आपको अच्छी चीज़ें मिली या क्या सीखा आपने, ये ज़रूर अपने इस कमेंट में सेक्शन में नोट करेंगे और समझाएंगे या अपने सुझाव देंगे। Thank you, have a nice day.